हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी फेस्टिवल स्पेशल gujiya ki recipe, जिसे आप किसी भी फेस्टिवल पे बना सकते हैं और इसके साथ आप इसे कई तरीके से बना सकते हैं। लेकिन आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी suji mava ki gujiya, जो बहुत ही अमेजिंग और डिलीशियस बन के तैयार होगी और तरीका बहुत सिंपल होगा जिसे आप आसानी के साथ बना सकते हैं। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और इसके साथ ही आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। बस बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ दो कटोरी मैदा लिया है। अब इसमें डालेंगे हम देसी घी। आप देसी घी की जगह ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं देसी घी का यूज़ कर रही हूँ। अब इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है। मसल मसल कर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमें एक मीडियम डो बना के तैयार करना है, ज़्यादा सख्त या नरम डो नहीं बनाना है। ये देखिए, जब हम हाथों से इसे प्रेस करेंगे तो ये बहुत अच्छे से बाइंड हो जाएगा। बस इस स्टेज पर डालेंगे हम इसमें पानी। यहाँ हम थोड़े से गुनगुने पानी का यूज़ कर रहे हैं। और ये देखिए हमारा कितना अच्छा सा डो बन के तैयार हो गया है। अब इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए ढककर रख देंगे। स्टफिंग के लिए हमने यहाँ लिया एक कटोरी मावा, एक कटोरी ग्रेट का हुआ नारियल, एक कटोरी शुगर पाउडर, एक कटोरी से कम हमने यहाँ लिए सूजी, दस से बारह बादाम लिए जिसको बारीक कट कर लिया है, चार से पाँच छुआरे लिए जिसको कट कर लिया है और थोड़ी सी हमने यहाँ किशमिश ली है। अब हमने एक कढ़ाई ली है जिसमें डालेंगे हम दो चम्मच देसी घी और सूजी को हम इसमें भून लेंगे। इससे जो सूजी का कच्चापन है वो दूर हो जाएगा और सूजी को बस कलर चेंज होने तक भूनना है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया। अब इसको बाहर निकाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम ग्रेट किया हुआ नारियल। इसको भी हम दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे, जिससे नारियल जो है वो बहुत क्रिस्पी हो जाएगा और gujiya में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो आप इसे एक बार ऐसे ज़रूर करके देखें, तो इससे जो gujiya का टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया होगा। बस इसको हम बाहर निकाल लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम ड्राई फ्रूट्स जिसको हमने बारीक कट कर लिया था। इसको भी हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। ये भुन गए, अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। अब एक बाउल लिया है जिसमें डाला है हमने शुगर पाउडर और सूजी लिया जिसको हमने भून लिया था। अब इसमें डालेंगे हम मावा जिसको हमने भून कर थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए रख दिया था। और अब इसमें डालेंगे हम ग्रेट किया हुआ नारियल और इसके साथ इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे किशमिश और एक चम्मच इसमें डालेंगे हम इलायची पाउडर। बस इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। इसको मैं हाथों से मिक्स कर रही हूँ, आप इसे स्पून वगैरह से भी मिक्स कर सकते हैं। यहाँ मुझे थोड़ी सी शुगर कम लगी है तो मैं इसमें शुगर पाउडर और ऐड कर रही हूँ। बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाना है।
ये देखिए हमारी स्टफिंग जो है बहुत बढ़िया से बन के तैयार हो गई है और आटे को रखे हुए अभी 10 से 15 मिनट हो गए हैं। बस इसकी अब हम लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। ये छोटी-छोटी लोइयाँ बना के तैयार कर लेना है और इसको इस तरह से गोल शेप देते हुए अच्छे से बेल लेंगे। हमें इसको साइड से मोटा या बीच से पतला नहीं करना है, इसको हमें चारों तरफ से जो है अच्छे से बेलना है। बस इसको अब मोल्ड में रखेंगे। मोल्ड जो है मार्केट में आसानी के साथ मिल जाता है। और जो हमने स्टफिंग बना के तैयार की थी वो सेंटर में रख देंगे। यहाँ हमने 2 चम्मच स्टफिंग इसमें रख दिया और इसके बाद इसको अच्छे से सील करेंगे। यहाँ पर हम इसको चारों तरफ से अच्छे से दबाएंगे और जो इसका एक्स्ट्रा आटा निकल लिया इसको हम निकाल देंगे। बस इसको हम खोलेंगे। ये देखिए हमारी जो gujiya है वो बन के तैयार है। इसी तरह से हमें सारी gujiya बना के तैयार कर लेनी है। इसका हमें ध्यान रखना है, इसको हम अच्छे से सील करें। अगर हम इसको अच्छे से सील नहीं करेंगे तो gujiya जो है वो खुल जाएगी और उसकी सारी स्टफिंग बाहर आ जाएगी, जो खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी और उसका टेस्ट भी बहुत ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर हमने सभी gujiya को बना के तैयार कर लिया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो हमने यहाँ ऑयल लिया था, जिसको ऑयल लिया है जिसको हमने हाई फ्लेम पर जो है अच्छे से गर्म कर लिया है। इसके बाद हमने फ्लेम को लो कर दिया है। gujiya को जो हम लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। इसको हमें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, इसको हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। ये देखिए इस तरह से इसको अलट पलट के हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी सी ये बन के तैयार होती है। तरीका बहुत सिंपल है जिसे आप आसानी के साथ बना सकते हैं। तो आप इसे किसी भी फेस्टिवल पे या किसी भी मोमेंट पर आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गई है। अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से इसका एक्स्ट्रा ऑयल भी निकल जाएगा। बस इस तरह से इसको हम थोड़ी देर के लिए रखेंगे। तो हमारी क्रिस्पी सी gujiya बन के तैयार हो गई है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, सबको ये बहुत पसंद आएगी। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।